इंडिगो के स्टेशन मैनेजर रूपेश सिंह मर्डर को लेकर पटना पुलिस की जांच पर चौतरफा सवाल खड़े हो रहे हैं। रुपेश की पत्नी नीतू और उनके भाइयों ने रोडरेज की पटना पुलिस की थ्योरी को सिरे से खारिज कर दिया है....वहीं लंबे अरसे से पीड़ित परिवार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मदद की गुहार लगा रहे थे....अब जाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पीड़ित परिवार से अपने एक अड़े मार्ग स्थित आवास पर मुलाकात की है....रूपेश कुमार सिंह की पत्नी, बहन, बच्चे और भाई मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात के लिए सीएम आवास पहुंचे थे....मुख्यमंत्री आवास में डेढ़ घंटे तक पीड़ित परिजनों ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से अपने दिल का दर्द बताया....इस दरमियान बिहार के डीजीपी एस के सिंघल और पटना के एसएसपी उपेंद्र शर्मा को भी मुख्यमंत्री ने बुलाया था....बताया जा रहा है कि पुलिस ने पीड़ित परिवार को जांच की दशा और दिशा के बारे में जानकारी दी....वहीं मुख्यमंत्री आवास से मुलाकात के बाद नीतू सिंह और रुपेश के भाई ने मीडिया से बातचीत नहीं की....रूपेश कुमार सिंह के परिजन पटना पुलिस के दावों से उलट हत्याकांड की सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं....अब जब तक रुपेश के परिजनों की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं आ जाता, तब तक ये पता नहीं चल पाएगा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से उन्हें क्या भरोसा मिला है....वहीं इंडिगो के एयरपोर्ट स्टेशन मैनेजर रूपेश सिंह हत्याकांड के आरोपी ऋतुराज के परिवार के साथ पुलिसिया बर्बरता के आरोप से बवाल मचा हुआ है....ऋतुराज की पत्नी और मां ने पटना पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए हैं....वहीं इस मामले में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल का बड़ा बयान सामने आया है....संजय जायसवाल ने कहा कि अगर कोई आरोपी है तो उसके परिवार के साथ ज्यादती ठीक नहीं है....पुलिस की जांच अपनी गति से चलती रहेगी....जरूरत है कि रुपेश कुमार के परिवार को सरकार की तरफ से मदद मिले....वहीं इस केस में आरोपी ऋतुराज की पत्नी और मां के आरोपों की भी जांच जरूरी है....इस केस में पटना पुलिस की छवि पर बड़ा दाग लगा है, इसीलिए पुलिस को भी जनता के सामने अपना पक्ष रखना चाहिए....पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव कुमार की रिपोर्ट।